पढ़ी है कॉमिक्स इंडस्ट्री में, उनमें ये कॉमिक्स बेस्ट मैं मानता हूँ। वन ऑफ़ बेस्ट कॉमिक्स मैं मानता हूँ इसको रिमार्केबल ऐसी कॉमिक्स, ऐसी स्टोरी, ऐसी पिक्चराइजेशन और Tausi के बारे में सबसे लाइव और जीवंत स्टोरी यही कॉमिक्स देती है। ऐसा क्यों? अंदर के पृष्ठों में मैं आपको दिखाऊँगा। <coughs> Tausi और g-18 आखेट पर्वत के वार्षिक उत्सव में जादूगर मुंडा ने Tausi को इस तरह फंसा दिया था कि Tausi कुछ समय के लिए सर्पदेश से बाहर हो गया। आखेट पर्वत के चारों तरफ़ विशाल सागर था और मुंडा ने विशाख सागर का पुल तोड़ दिया था। इसी बीच g-18 सर्पदेश में प्रकट होता है और सर्पदेश में हाहाकार मच जाता है। g-18 की शक्ति जानने के लिए नाग बाबा समाधि ले लेते हैं और, और उधर तुर्कसेन सर्पदेश में गृह युद्ध भड़काने के लिए छापामार युद्ध को शुरू कर देता है। छापामारों का नेतृत्व पृथ्वी के हाथ में होता है, जबकि सर्पदेश का एक गद्दार पृथ्वी का साथ दे रहा है। इसी बीच Tausi मुंडा का सारा जादू तोड़कर आखेट पर्वत से बाहर आ जाता है। पृथ्वी ने Tausi को पुल पर रोकने का प्रयास किया, लेकिन गुप्तचर, क्या तुमने अपनी आँखों से सात तौसियों को युद्ध करते देखा? हे महानायक पृथ्वी, मेरी दृष्टि धोखा नहीं खा सकती। हमारे छापामारों से एक साथ सात सौ Tausi युद्ध कर रहे थे। अगर ऐसा न होता तो हमारे प्रशिक्षित छापामार इतनी आसानी से पराजित न हो जाते हैं। मुझे Tausi की इस शक्ति के बारे में बताया नहीं गया। चलकर त्रिभुवन से पूछता हूँ। Tausi की अनुपस्थिति में राज परिवार के एक गद्दार त्रिभुवन ने सर्पदेश का नेतृत्व संभाला हुआ था। क्या बात है पृथ्वी, तुम अचानक यहाँ कैसे? यह तो मुझे पता चल चुका था। Tausi की अनुपस्थिति में g-18 से निपटने के लिए आपको नेतृत्व दिया गया है, क्योंकि आप पूर्व राजघराने के सदस्य हैं। राजवंशी त्रिभुवन, जब तुम्हें Tausi की असीम शक्ति से का ठीक से ज्ञान ही नहीं तो हमें धोखे में क्यों रखा? इस स्थिति में अगर तुम्हारी गद्दारी का भेद खुल गया तो सातों Tausi में से एक ही तुम्हारे लिए पर्याप्त होगा। तुम कहना क्या चाहते हो? तुमने हमें यह क्यों नहीं बताया कि वह सात शरीर वाला इच्छाधारी है? असंभव। Tausi का शरीर एक ही है, आवश्यकता पड़ने पर वह रूप तो बदल सकता है पर रहेगा एक ही। Tausi की सात रूपों की शक्ति का रहस्य जानने के लिए पढ़े हैं Tausi और शेषनाग। शेषनाग कॉमिक्स में बताया गया है कि Tausi के पास सात तरह का शरीर किससे कैसे है, किंतु हमारे छापामारों को सात सात तौसियों ने खदेड़ा है।
किंतु tausi तो आखेट पर्वत पर ही है, तुम्हारे छापामार वहाँ किस तरह पहुँच गए? tausi आखेट पर्वत से बाहर आ चुका है, उसे हमने पुल पर रोकने की कोशिश की थी जो नाकाम हो गई थी। अगर वह सचमुच tausi ही था तो तुम्हारे साथी जरूर कुछ धोखा खा गए हैं। क्या तुम इतना भी नहीं जानते कि किसी भी इच्छाधारी के पास अपने सात शरीर नहीं होते? लेकिन यह तो हो सकता है कि tausi ने कोई जादू सीख लिया हो। मैं जल्दी ही तुम्हें इस बारे में बताऊंगा। ठीक है, हम तब तक कोई कदम नहीं उठाएंगे। tausi आखेट पर्वत से उन सब सर्पदेश के वासियों के साथ लौटा जो वार्षिक उत्सव में सम्मिलित होने गए थे। आखेट पर तो एक मास तक उत्सव चल रहा था, आप इतनी जल्दी कैसे आ गए? मुझे ऐसा लगा त्रिभुवन जैसे सर्पदेश किसी विपत्ति से घिर गया, इसलिए लौट आया। tausi राज्यसभा में पहुंच गए। हे राजन, आपकी अनुपस्थिति में g-18 नामक एक शैतान यहाँ आ गया और उसने बड़ा उत्पात मचाया। राजगुरु, क्या नाग बाबा उसे नहीं रोक पाए? नाग बाबा तो समाधि में चले गए। जब तक वह स्वयं नहीं चाहेंगे उन्हें समाधि से कौन जगा सकता है? किंतु यह g-18 है क्या भला? पृथ्वी लोक में एक देश है चीन। यह शैतान उसी देश का बताया जाता है। किंतु वह पाताल आया में आया किस उद्देश्य से है? अभी इसका पता तो नहीं, परंतु उसने हमें गुलाम बनाने की धमकी दी है। क्या g-18 अकेले ही है या उसके साथ कोई सेना भी है? अभी तक तो उसे केवल अकेला ही देखा गया है। ये देखिए बेहतरीन पिक्चराइजेशन उस समय की कॉमिक्स की। ये कॉमिक्स शायद 25 से 28 साल पहले आई थी। यह विषाक्त सागर से प्रकट हुआ था और उसी में लोप हो गया। उसने हमें एक सप्ताह का समय दिया है, आज तीसरा दिन है। अगर वह विषाक्त सागर से निकला है तो अवश्य ही वहाँ कोई उसका अड्डा होगा। विषाक्त सागर के तट पर पूरी चौकसी बरती जाए। मुझे इस तट पर उसे खंगालना चाहिए जहाँ पर जहाँ मुझ पर आक्रमण हुआ था। हमारे सामने सबसे बड़ी समस्या यह है कि हम विषाक्त सागर में नहीं उतर सकते। किंतु आश्चर्य की बात है कि विषाक्त सागर g-18 को कोई हानि नहीं पहुंचाता और हमें उसकी शक्तियों का पता भी नहीं है। g-18 ने यदि एक हफ्ता का समय दिया है तो हमें युद्ध के लिए तैयार रहना होगा। तैयारी की जाए। इस बार आपके चेहरे पर सूर्य जैसा तेज है। कैसी पत्नी हो अप्सरा? हम तो सोच रहे थे कि इतने दिन में तुमसे बिछड़ रहा तुम मुझसे लिपट जाओगे, मगर तुम तो मेरे चेहरे की तेज देख रही हो। आप जितने शक्तिशाली होकर लौटे हैं उसके लिए एक साल तक आपकी प्रतीक्षा घड़ियाँ सहन कर सकती हूँ। मुझे तुम पर नाज है tausi, और मुझे तुम्हारे प्रेम पर नाज है जिससे जिसने मेरे चेहरे को देखकर भांप लिया कि मैं ताकतवर होकर लौटा हूँ।
Tausi के बिना अप्सरा का जीवन हर पल अधूरा है, बस अब तो क्षण की प्रतीक्षा है जब हमारे बेटे का नामकरण संस्कार होगा। सच, Tausi के बेटे का नामकरण संस्कार होगा? कितना सौभाग्यशाली दिन होगा वह। गुप्तचर क्या खबर लाए हो? बड़ा अनर्थ होने वाला है महामहिम। सांपों की एक जाति सोती विद्रोह पर उतर आई है। सोती जाति के सांप विद्रोह पर उतारू हैं, लेकिन क्यों? उनका कहना है कि वे तुच्छ जाति के हैं, सर्पदेश में उन्हें सम्मान नहीं मिलता है, इसलिए अलग देश की मांग कर रहे हैं। किसी भी देश का नागरिक होने के बाद अलग देश की मांग करना देशद्रोह है, जिसकी सजा मृत्युदंड है, चाहे वह किसी भी जाति का है। यदि बगावत करता है तो उसे खत्म कर दिया जाए। पृथ्वी के खेमे में सोती जाति का एक सरदार को लेकर त्रिभुवन पहुँचा। यह मेरा विश्वास पात्र है, मेरा नमक खाया इस इसने। सोती जाति के इस सरदार का नाम पिग्गू है। ये लो सोने की असरफिया, दौलत की फिक्र मत करो पिग्गू, बस वह करते रहो जो हम कहें। Tausi ने बगावत को चलने के लिए मृत्युदंड का ऐलान किया है। अब वक्त आ गया है ईंट का जवाब पत्थर। सोती जाति वालों का नाम अब इतिहास के स्वर्ण अक्षरों में लिया जाएगा, लिखा जाएगा। पिग्गू सरदार दौलत लेकर चलता बना। मित्र त्रिभुवन, सोती जाति वालों की बगावत अब तुम्हें तख्तो ताजो तख्त पर पहुँचा देगी। मुझे तो एक ही खटका है, वह क्या? वह सोती जाति वाले इसलिए तुच्छ माने जाते हैं क्योंकि यह होते ही दोगले हैं। कहीं ऐसा ना हो कि दौलत के लालच में सम्राट Tausi को सब कुछ बता दे। गद्दारी के लिए यह लोग मशहूर हैं। इस वक्त सिर्फ पिग्गू को पता है कि बगावत कौन करवा रहा है। एक बार बगावत हो जाए तो हम पिग्गू को ठिकाने लगा देंगे। गद्दार की सज़ा तो मौत है ना। मान गया पृथ्वी, तुम्हारा दिमाग। सोती जाति वाले यही कहेंगे कि ये तो इसे Tausi ने मरवाया है। इधर पिग्गू बगावत के लिए तैयारियाँ कर रहा था। भाइयों, सर्पदेश में हमें नीच समझा जाता है, हम पर जुल्म होते हैं। अब हम संगठित हैं, इसलिए अलग देश की मांग करते हैं। इंकलाब जिंदाबाद, इंकलाब जिंदाबाद। गुप्त बैठक में आज रात हम बड़ी जाति वाले की बस्ती में हमला बोल देंगे, उनके घरों को आग लगा देंगे। लेकिन हमारे पास ऐसे रणबांकुरे कहाँ हैं जो यह काम कर सके। उनका तो एक ही हम सौ पर भारी पड़ सकता है। तुम उसकी चिंता मुझ पर छोड़ दो, तुम बस वहाँ नारे लगाकर भाग जाना, तब तो ठीक है। रात के समय एक बड़ी जाति की बस्ती में छोटी जाति वालों ने हमला बोल दिया। इंकलाब जिंदाबाद, यह जमीन खाली करो, यह जमीन हमारी है। जैसे ही बस्ती वाले बाहर निकले, सक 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 सक, आ, आग लगा दो।
खन खन खन, ठनाक, साय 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 साय, ठाक, तड़ाक, ढुशुम। सुबह इनका नेतृत्व कौन कर रहा है? महाराज, सोती जाति वालों ने रात हम पर आक्रमण करके हमारी वस्तु को तहस नहस कर दिया। इनका नेतृत्व कौन कर रहा है? पिग्गू सरदार। सेनापति पिग्गू को गिरफ़्तार किया जाए। पिग्गू को गिरफ़्तार करने के लिए एक सैनिक टुकड़ी को भेजा गया है। पिग्गू इसी बस्ती में रहता है। पिग्गू कहाँ रहता है? वो रहा उसका मकान। सैनिक दल ने मकान को घेर लिया। अचानक कई मकानों की खिड़कियाँ खुली और साय साय साय, खच खच, खन। है, चारों तरफ़ से आक्रमण, सैनिकों मुकाबला करो। यह छापामार युद्ध लड़ रहे हैं, छिपकर हम पर वार कर रहे हैं। सर सर। हा हा हा, मुझे गिरफ़्तार करने आए थे। अरे मूर्खो, g-18 के सैनिक मेरा साथ दे रहे हैं। बहुत जल्दी तुम सबका सफाया हो जाएगा। सैनिक टुकड़ी के पाँव उखड़ गए, जो बचे वह भाग निकले। पिग्गू के साथ g-18 के सैनिक हैं, यह बगावत उन्होंने फैलाई है, वरना इस पिग्गू की क्या मजाल जो इतना बड़ा मोर्चा ले ले। tausi ने अकेले में राजगुरु से बात की। राजगुरु, आप क्या कहते हैं? हमारी सेना अगर अपने पर आमादा हो गई तो सोती जाति का सर्वनाश ही हो जाएगा। राजन, यदि हमने इनकी बस्तियों पर सख्ती की तो सचमुच गृह युद्ध हो जाएगा, क्योंकि इनकी पीठ थपथपाने वाला g-18 है और यह उसकी चाल है। वह सर्वदेश में गृह युद्ध चाहता है, हमें उसकी चाल विफल करनी होगी। वह कैसे? हमें थोड़ा राजनीति से काम लेना होगा। हम सोती जाति वालों को वार्ता पर बुलाते हैं और उनमें फूट डलवाते हैं। पाताल में सर्पों में सोती सबसे बुजदिल और लालची जाति है। ये लोग न तो युद्ध करने योग्य होते हैं न ही शासन योग्य, इसलिए इनमें फूट डलवाना आप मुझ पर छोड़ दें। अगले दिन सोती जाति की बस्तियों में मुनादी हुई। राजा ने सोती जाति वालों को अधिकांशतः शर्तें मानने के लिए उनके नेताओं को वार्ता के लिए बुलाया है। ऐलान किया जाता है कि आने वाले माह के प्रथम सप्ताह में बातचीत होगी, उनकी बात और मांगे मान ली जाएँगी। हुर्रे, हमारी मांगे मान ली गई।
सम्राट tausi जिंदाबाद, सम्राट tausi जिंदाबाद। खबर पिग्गू तक पहुँची। हमारी बस्तियों में tausi जिंदाबाद के नारे? जी हाँ। आपको तो खुश होना चाहिए पिग्गू सरदार, आपकी बातें मान ली गई हैं। ऐसा कैसे हो सकता है? क्या हमारे लिए अलग देश की मांग भी स्वीकार होगी? हाँ, खबर है कि उसका राजा आपको बनाया जाएगा। पिग्गू सरदार की जय हो, जय हो, जय हो। पिग्गू का जुलूस सोती जाति की बस्तियों की ओर चल पड़ा। हमारा नेता पिग्गू सरदार, पिग्गू नेता जिंदाबाद। ठहरो, यह छिग्गू क्या चाहता है, इससे पूछो। ऐ छिग्गू क्या चाहता है? हम पिग्गू जैसा बुजदिल नेता स्वीकार नहीं करेंगे। यह हमारे देश का राजा बनने के लायक नहीं है। हा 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 हा, छिग्गू नेता ठीक कहता है, इसके योग्य तो छिग्गू नेता है। दूर से राजगुरु और tausi तमाशा देख रहे थे। यह क्या तमाशा शुरू हो गया राजगुरु? हमने छिग्गू की पीठ थपथपा दी है और उसके साथ अपनी सैनिक शक्ति लगा दी है। अब यह दोनों पार्टियाँ लड़ेंगी। हमारा नेता छिग्गू सरदार। समझे पिग्गू, हमारे रहते तुम राजा नहीं बन सके रख सकते। मारो इस हरामी को, मेरा हक छीनता है। ठक ठन तड़ाक ठन ठन ठन। ये रहा परमाणु का कुछ उस समय का फिगर जो बड़ा अच्छा लगता था। इस तरह के ट्रेंडिंग कार्ड आते थे, हम लोगों ने यूज भी किए हैं इसको। ये ऋतुराज जी के बारे में कुछ जानकारी है। चलिए राजन, अब आपकी काम, अब आपका काम हो गया और आपकी चिंता दूर। सोती जाति के सर्प आपस में लड़ पड़े। उधर पृथ्वी के अड्डे पर क्या बकते हो गुप्तचर? खबर सच है माना है कि ये लोग आपस में ही लड़ पड़े हैं। पिग्गू के समर्थकों की छिग्गू ने जबरदस्त मरम्मत कर दी है। जाओ यह खबर त्रिभुवन तक पहुंचाओ और खबर कर दो कि फौरन हमसे मिले। मैं पिग्गू से मिलने जा रहा हूँ। पीटा हुआ पिग्गू अपनी बस्ती में आ गया था। आओ महानायक पृथ्वी, और देखो मेरी क्या दुर्दशा हो गई है। राजा बनते बनते तो मैं स्वर्ग सीधार, स्वर्ग ही सिधार जाऊँगा, स्वर्ग नहीं नर्क। तुम जैसे कायर नर्क ही जाते हैं। क्या मतलब?
मेरे पास, तुम्हारे पास तो मेरे छापामारों की ताकत भी थी, फिर भी तुम पिट गए। उस वक्त छापामार मेरे साथ नहीं थे, मुझे तो बस्ती वाले जुलूस बना के ले गए थे। ऐसा इसलिए हुआ कि tausi ने हमारी मांगे मान ली और छिग्गू राजा बनने पर अड़ गया। बेवकूफ़, तुम्हारी एक भी मांग पूरी नहीं होगी। यह राजनीति है, तुम्हें आपस में लड़ाया जा रहा है। लेकिन यह नर्क तर्क छिग्गू से तो नहीं छिप समझेगा। उसे आज खत्म कर दो, धोखे से वार करो, छापामार साथ रहेंगे। इधर पिग्गू के इर्द गिर्द सरकारी गुप्तचर सक्रिय थे। ओह, यह खबर तुरंत पहुंचा देनी चाहिए। गुप्तचर ने सारी खबर tausi तक पहुंचा दी। हे महान, यह महानायक पृथ्वी कौन है? क्या g-18 का साथी या खुद g-18 है? यह तो पता नहीं महाराज। ठीक है, तुम अपने काम पर लगो, पता लगाओ कि पृथ्वी का ठिकाना कहाँ है। मुझे छिग्गू की जान बचानी है। tausi छिपकर छिग्गू की बस्ती में पहुंचा। छिग्गू की बस्ती वाले खुशी में नाच गा रहे थे। हमारा नेता राजा बनेगा, नाचो गाओ खुशी मनाओ, ढम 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 ढम। tausi सीधा छिग्गू के पास पहुंचा। हैं महाराज आप? हाँ, मुझे इसलिए तुम्हारे आना पड़ा क्योंकि तुम्हारी जान खतरे में है। मैं तुम्हारी प्राण रक्षा के लिए आया हूँ। मगर खतरा किससे है महाराज? पिग्गू तुम पर धोखे से वार करने आ रहा है। महाराज, उस कायर की यह हिम्मत हो ही नहीं सकती। तभी सक सक सक, भागो। ये शोर कैसा? पिग्गू अपने लश्कर के साथ आ गया है और इस, इस बार उसके साथ g-18 की छापामार सेना है। हैं? g-18 पर महाराज, तब तो सचमुच मेरी जान खतरे में है। तुम छिपकर तमाशा देखो, मैं तुम्हारा रूप धर रहा हूँ। ठीक है महाराज। tausi छिग्गू बन गया। तो ये है tausi की कॉमिक्स की ब्यूटीफुल पिक्चराइजेशन और शानदार इसका मोड। इसमें tausi इच्छाधारी रूप भी ले लेता है। tausi छिग्गू बन गया। एपिक सीन है ये, बिल्कुल ज़बरदस्त। अब देखता हूँ इस छापामार सेना में क्या दम है। बाहर निकल छिग्गू, देख तेरी बस्ती वाले का मार मार कर भगा दिया है मैंने। फटाक डुशिंग। मेरे पास भी छापामार सेना है पिग्गू, देख तेरे छापामारों को क्या हसर होता है। tausi के सैनिक पहले ही बस्ती में चारों तरफ छिपे हुए थे। आक्रमण। इन सैनिकों ने tausi का संकेत पाते ही आक्रमण कर दिया। सक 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 खन खन सा सा फुस फुस, राजा बनेगा। ठाक।
ये ले ढुशिम खन खनाक। और Tausi ने यहाँ पे छिगू की जमकर के पिटाई कर दी। पकड़ ध्वज, तुम इस पिग्गू को बाँध दो, यह भागने न पाए। Tausi की इन शक्तियों के बारे में जानने के लिए अवश्य पढ़े। Tausi और शेषनाग। पकड़ ध्वज तो था ही किसी को बाँध डालने का विशेषज्ञ। सर ठन ठन। बचे खुचे भाग रहे हैं, इनका पीछा करो। और अब तू बता, यह पृथ्वी तेरा क्या लगता है? मरवा दिया इस पृथ्वी ने मुझे। अबे छिगू चल, तू ही बन जा राजा, यह Tausi हमें धोखा दे रहा है, पृथ्वी ने बताया था। मैं तेरी बात का यकीन नहीं करता, पहले यह बता कि पृथ्वी कौन है। बता नहीं तो तेरे टुकड़े कर दूँगा। बताता हूँ। मुझे पृथ्वी ने सर्पदेश से बगावत करने के लिए दौलत और छापा मार दिए थे। मैं तो एक मोहरा हूँ। छिग्गू असली राजा तो कोई और ही बनेगा। वह देश में गृह युद्ध करके सम्राट Tausi का तख्ता पलटना चाहता है। कौन है वह? सक सक आ है, तीर किसने चलाया? उसी समय छिग्गू घटनास्थल पहुँच गया। ए रम है सम्राट, आपने मेरी प्राण रक्षा के साथ साथ हमें एक बहुत बड़े पाप से बचा लिया है। ये कौन है दो दो छिग्गू? सम्राट, अब आप अपने रूप में प्रकट हो जाइए, तब हम सोती जाति वालों को बता देंगे कि हमसे कितना बड़ा पाप हुआ है। Tausi अपने रूप में प्रकट हो गए। सम्राट Tausi जिंदाबाद, सम्राट Tausi जिंदाबाद। हाँ मित्रों, यह सम्राट Tausi ही है जिन्होंने Tausi ही है जिन्होंने आज पिग्गू और उसके साथ दे रही छत्र मार टोली को से आप सबकी रक्षा की है। हम लोग कितनी बड़ी भूल कर रहे थे। यह देश और जिस देश के राजा हमारे लिए प्राण दे रहे हैं। और इधर छिग्गू और जेठ आपस में कुछ बात करते हुए, हम लोग तो बिना कितनी बड़ी भूल कर रहे थे। जो देश और जिस देश का राजा हमारे लिए प्राणों पर खेल सकता है, उसी के विरुद्ध बगावत कर रहे थे। हमें